हेलो फ्रेंट्स आज हम सीखेंगे कोपी पेस्ट तो हमें पहले कोई भी संटेंस को या किसी भी चीज को कोपी करने के लिए उस चीज को पहले सेलेक्ट करना है से इसकी shortcut की है copy की ctrl c से हम copy कर लेंगे और जैसे कि आपने देखा मैंने यह paragraph select कर रहता है अब मुझे इसे paste करना है तो मैं यहाँ पे click करूंगी मेरा icon दिखाई दे रहा अब मैं इसे वापस कर रहा है ctrl v जिससे होता है paste आपको मेरा sentence दिखाई देगा होगा sir जो मैंने use किया था उपर मैंने इस paragraph को select किया था ctrl c से ctrl v से मैंने इस paragraph को यहाँ पे paste कर दिया है अब आप चाहिए तो इसे दो-तिन बार लिखना चाहते हैं इसको तो आप again ctrl v कर सकते हैं यह देख रहे हैं यहाँ यह पेστε होता चला जाएगा आपको इट बार select करने की जोरत थी एक बार copy करने की जोरत दि हुआ अब जब तक आप इसे change नहीं करते हैं या दूसरा select नहीं करते हैं या दूसरा paragraph को copy नहीं करते हैं तो आप इसे paste कर सकते चाहें ju